आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बहुत ही स्पेशल आइसक्रीम। इसे हम बिना चॉकलेट, बिना कोको पाउडर और बिना चॉकलेट पाउडर के बनाने वाले हैं। इतनी डिलीशियस कि आप खाकर कहेंगे वाह मज़ा आ गया। और ख़ास बात ये है, ये बहुत ही जल्दी बन जाती है। आपको आज की आइसक्रीम की रेसिपी रियली गाइस बहुत बहुत पसंद आएगी। सुपर सॉफ्ट, एकदम मुँह में घुल जाने वाली आइसक्रीम है ये। तो चलिए फ्रेंड्स, देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की स्पेशल आइसक्रीम की रेसिपी। तो इस आइसक्रीम को बनाने के लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं चॉकलेट बिस्किट, लेकिन मैं यहाँ पर क्रीम वाली बिस्किट का इस्तेमाल कर रही हूँ। क्रीम वाली बिस्किट से जो आइसक्रीम का फ्लेवर है बहुत ही बढ़िया आता है। आप चाहे तो बिना क्रीम वाली बिस्किट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो पैकेट लिए हैं। तो अब हम सभी बिस्किट को निकाल लेते हैं। अब हम इन सारे बिस्किट्स को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। विथ क्रीम के आपको तोड़ना है, क्रीम अलग नहीं करनी है। तो लीजिए, हमने सारी बिस्किट तोड़ ली हैं। अब हम सारी बिस्किट को डालेंगे मिक्सी के जार में और इसका ढक्कन बंद करके इसका हम फाइन पाउडर बना लेंगे, यानी कि इनको हम पीस लेते हैं। तो लीजिए, हमने सारी बिस्किट को पीस लिया है और इसको हमने पाउडर फॉर्म में बना लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक कप दूध, बिल्कुल नॉर्मल दूध है, आप चाहे तो ठंडा दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल रहे हैं दो चम्मच मिल्क पाउडर। इससे हमारी आइसक्रीम में बहुत बढ़िया फ्लेवर आएगा। आप चाहे तो मिल्क पाउडर नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। और साथ में ही हम डाल रहे हैं एक बड़ा चम्मच दूध की मलाई। इससे क्रीमी टेक्सचर आएगा हमारी आइसक्रीम में। मिल्क पाउडर चाहे अवॉइड कर दीजिए, लेकिन मलाई को अवॉइड मत करिए, मलाई ज़रूर डालिए, क्योंकि एक चीज़ बहुत ज़रूरी है इसको क्रीमी टेक्सचर देने के लिए, वरना बिस्किट वाला टेस्ट आएगा तो इन चीज़ों को मिलाने से एकदम डिफरेंट टेस्ट आता है, बहुत ही डिलीशियस आइसक्रीम बनती है। अब इसको हम ढक्कन बंद करके फिर से चला लेते हैं। तो लीजिए, हमने आइसक्रीम का बैटर बना करके तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं बहुत ही स्मूथ बैटर इसका बना है, ये देखिए। अब यहाँ पर हम ले रहे हैं एक बॉक्स, ये मिठाई वाला बॉक्स है, इसमें छेने वगैरह देते हैं मिठाई वाले, ये वो वाला मैं डिब्बा ले रही हूँ। आप चाहे तो बच्चों का लंच बॉक्स ले सकते हैं या इस तरह से आइसक्रीम का कोई बॉक्स हो आप वो भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास हो आप वो ले सकते हैं। और इसमें हम जो बैटर हमने बना करके रखा हुआ था आइसक्रीम का, उसको हम डाल देंगे। तो बहुत ही क्रीमी बैटर बना है, आप देख सकते हैं। तो इसको हम अच्छे से क्लीन करते हुए सारे बैटर को बॉक्स में डाल देंगे। और अब हम इसको ढक्कन बंद करके फ्रीज़र में लगभग दो घंटे के लिए रख देंगे। ये जो biscuit icecream होती है ये बहुत जल्दी जम जाती है दूध की आइसक्रीम की अपेक्षा। दो घंटे में ही हमारी आइसक्रीम अच्छे से जम जाएगी। तो लीजिए फ्रेंड्स, दो घंटे हो चुके हैं और जो आइसक्रीम है काफ़ी अच्छे से जम गई है। ये देखिए कुछ इस तरह से, हालांकि अभी थोड़ी कम जमी है लेकिन इतनी ही हमें चाहिए थी। अब फिर से हम मिक्सी का जार लेंगे और इस पूरी आइसक्रीम को हम जार में डाल देंगे। तो ऊपर थोड़ी सी सॉफ्ट है लेकिन नीचे काफ़ी अच्छे से आइसक्रीम जम चुकी है। तो लीजिए, इस तरह से हमने सारी आइसक्रीम निकाल करके जार में डाल दी है और अब हम इसको ढक्कन बंद करके फिर से एक बार चर्न करेंगे। इससे हमारी आइसक्रीम बहुत ही सॉफ्ट, बिल्कुल मुँह में घुल जाने वाली टेक्सचर की बनेगी। अब एक छोटी सी तैयारी हम और कर लेते हैं। यहाँ पर ली है मैंने डेयरी मिल्क चॉकलेट। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें। ये मत कहिएगा कि Raksha आइसक्रीम में चॉकलेट का इस्तेमाल किया है। मैंने पूरी आइसक्रीम में चॉकलेट का इस्तेमाल नहीं किया है, मैं सिर्फ इसको ऊपर से अलग से डाल रही हूँ। आप चाहे तो बिल्कुल भी ना डालें। तो अब हम इस क्या करेंगे, डेयरी मिल्क चॉकलेट को चाकू से इस तरह से काट लेंगे छोटे-छोटे टुकड़ों में। ये मैं इसलिए डाल रही हूँ कि इस चॉकलेट आइसक्रीम में हम थोड़े से ये टुकड़े डाल देंगे तो और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। जब आप उसको खाएंगे तो और भी अच्छी लगेगी। आप इसकी जगह ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं, या आपके घर पर चोको चिप्स रखे हों, चोको स्प्रिंकल रखे हों, कुछ भी आप डाल सकते हैं। मैं सिर्फ अच्छा बच्चों की पसंद के हिसाब से इसमें चॉकलेट ऊपर से डाल रही हूँ। तो लीजिए, हमारा जो आइसक्रीम थी हमने उसको फिर से चर्न कर लिया और अब जो बैटर है बहुत थिक है, एकदम गाढ़ा है। अब हम फिर से उसी बॉक्स में इसको डालेंगे। तो नीचे से मैं थोड़े से चॉकलेट को बिछा देती हूँ। आप ड्राई फ्रूट्स डालें तो उसको भी नीचे इस तरह से बिछा दीजिए। तो चलिए इस बैटर को हम फिर से इसी बॉक्स में डाल देंगे। तो आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना क्रीमी है। बस जितना अच्छा बैटर इसका बना है उतनी ही अच्छी हमारी आइसक्रीम बनेगी। बहुत ही रियली गाइस बहुत अच्छी लगती है आइसक्रीम, आप ज़रूर बना करके देखिएगा। तो इसको हम अच्छे से टैप कर लेते हैं ताकि ये एकदम एक सी हो जाए। तो अब हम थोड़ी सी चॉकलेट डेकोरेट कर देते हैं ऊपर से। तो ये चॉकलेट सिर्फ डेकोरेशन के लिए है, कोई ज़रूरी नहीं है इस आइसक्रीम के लिए, क्योंकि मैन आइसक्रीम हमारी बिस्किट से बन चुकी है। तो लीजिए, मैंने सारी चॉकलेट डाल दी है। और अब यहाँ पर ज़रूरी बात, आप इस तरह से एक फॉइल पेपर ले लीजिए। फॉइल पेपर नहीं है तो कोई पॉलीथिन ले लीजिए, वो भी नहीं है तो जो सब्जी वाली पॉलीथिन होती है ना, आप वो ले सकते हैं। कुल मिलाकर के इससे क्या होगा कि अंदर की जो एयर है वो बाहर नहीं निकलती है, बाहर की एयर अंदर नहीं जाती है। आइसक्रीम बिल्कुल सेफ रहती है। इससे आइसक्रीम बहुत बढ़िया टेक्सचर की बनती है, एकदम स्मूथ बनती है जैसे कि मार्केट की होती है। तो फिर से हम इसको दो घंटे के लिए रख देते हैं। तो अब की बार और कम ही समय लगा मुझे, डेढ़ घंटे ही लगे और आइसक्रीम हमारी सेट हो गई है। तो ये देखने में जितनी खूबसूरत है, रियली गाइस खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी है। तो मैं स्कूपर से इसकी बॉल्स निकाल लेती हूँ। आप चाहे तो इसको मन मुताबिक शेप में कट कर सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा हो। तो आप मेरे स्कूपर से आइसक्रीम निकालने से ही समझ पा रहे होंगे कि ये कितनी क्रीमी टेक्सचर की है। इसका जो टेक्सचर है वही बता रहा है कि बहुत ही स्मूथ है, बहुत ही क्रीमी है। तो चलिए इसको हम आ, निकाल लेते हैं। तो ये देखिए कितनी बढ़िया चॉकलेट आइसक्रीम हमने घर पर बनाई है, बहुत ही आसानी से, जिसे आप भी बना सकते हैं बिल्कुल घर के सामानों से। तो चलिए मैं इसको डेकोरेट कर देती हूँ सिल्वर पल्स के साथ। आप चाहे तो ग्रेटेड चॉकलेट से भी इसको डेकोरेट कर सकते हैं। तो लीजिए तैयार है हमारी बहुत बढ़िया चॉकलेट आइसक्रीम। तो चलिए अब मैं आपको इसको काट करके दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही क्रीमी, बहुत ही डिलीशियस आइसक्रीम बनी है। वाओ, मुझे तो मज़ा आ गया खा करके।
लेकिन आज की आइसक्रीम जितनी अच्छी बनी है, कलर में आई है, उतना अच्छा कैमरा ने आज कैच नहीं किया है। रियल कलर ये है जो मैं आपको फ़ोटो में दिखा रही हूँ। बिल्कुल ऐसी ही आइसक्रीम आपकी बनेगी, आप ज़रूर बनाइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करते जाइएगा। Thank you friends, bye bye.